श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज दस्वे भाव में रहेंगे जी हाँ दस्वे भाव में चंद्रमा का होना आपके लिए अच्छा रहेगा ये दिन आपके लिए लाबकारी सिद्ध होगा दस्वा भाव हमारा कर्मक्षेत्र है ये भाव हमारे कामकाज के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है जिस वज़े से आप आपको इस समय में अपने कार्यक्षेत्र में मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपको इस समय में धन कमाने के नए रास्ते नए जरीये मिल सकते हैं जो लोग बिजनिस करते हैं उनके लिए ये समय काफी बढ़िया रहेगा आप इस समय में खुल कर निवेश कर सकते हैं निवेश के लिए पैसों के लेंदेन करने के लिए ये समय काफी अनुकुल है ये दिन पूरी तरह से आप ही के फेवर में रहेगा दिन का पूरा लाब उठाए और अपने जीवन के हर पल का आनन ले इस समय में आपके सहयोगी आपकी मदद करेंगे आपका मन अपने काम में लगेगा आपके कामों का फल आपको अवश्य मिलेगा जो लोग नोकरी ढून रहे है उनके लिए समय शुब है प्रयास करे आपको अच्छी जावप मिल सकती है कारेक्षेत्र में चंद्रमा के होने का मतलब ही यही है कि कोई भी खाली नहीं रहेगा सब को काम मिलेगा करमों का फल इ साथ सजावट का या जरूरत का नया सामान भी इस समय में आ सकता है जो सामान काफी दिनों से लेने की आप सोच रहे थे वो आप इस दिन ले पाओगे इस समय में आपको आपकी माता का सुख भी मिलेगा इस समय में आपके ससुराल पक से भी आपको धन्नापोनी की संभाव जो लोग राजनीती में हैं उन लोगों को इस समय में खास तोर पर फायदा होने वाला है राजनीती के ख्षेतर में आपको नाम वप्रतिष्ठा मिलेगी धन की प्राप्ति भी होगी और राजनीती के ख्षेतर में आप सफल रहोगे अगर स्टूडन्स की बात करें तो लोग आप से प्रभावित होगे इस समय में आप प्रसंद न रहोगे, खुश रहोगे, पॉजिटिव सोच से आगे बढ़ोगे। इस समय में आपको पारिवारिक सुक्की प्राप्ति होगी, परिवार के साथ खुश्या मनाने के लिए ये समय अच्छा रहेगा अगर स्वास्त की बात करें सेहत की बात करें तो स्वास्त से जुड़ी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में आने की संभाव न रहेगी लेकिन चिंता करने जैसी कोई बात नहीं रहेगी अपनी सेहत को ठ तोड़ना काफी मायने रखता है ये दिन आपके लिए आर्थिक सिदी के हिसाब से भी काफी बढ़िया रहेगा विदिश से धनकामाने के मोके भी इस समय में आपको मिलेंगे कुल मिलाकर ये दिन बहुत अच्छा जाएगा बहुत अच्छा साभी दोने वाला है दोस्तो ये राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपन व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से ह हमें भारी नुक्सान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेख देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के मेंड डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तों ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे, और उनको उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उनके रखे, साप सूत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चट के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे, तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, क्योंकि ये चीज़े हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखे, पूरी तरे से साप सुत्रा रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कछरा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वेज़े से मालक्ष्मी हम पर पसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीचे की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे. घड़ी, जाड़ू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बहार निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना ग करता है, व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने वो अशुब माना जाता है, घर में मकडी का जाला होना अशुब है, इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, और अगर आपके घर में मकडी का जाला है, तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर म लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे हैं जैसे तूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहा तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ, इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है, तरक्य ला सकते है, धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रभेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद